Coronavirus का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। कोरोना मरीजों का ग्राफ तेजी से बढ़ने के साथ भारत दुनिया में तीसरा सबसे ज्यादा कोरोना प्रभावित देश बन गया है। तो अब आपको बताते हैं कि देश और दुनिया में कोरोना का संक्रमण कितना फैला है। भारत में Coronavirus के मामले काफी तेजी से इजाफा कर रहे हैं। भारत में संक्रमित लोगों की कुल संख्या सात लाख के पार पहुंच चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक देश में अब तक सात लाख उन्नीस हजार छह सौ पैंसठ लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। इनमें से बीस हजार एक सौ साठ लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि चार लाख उनतालीस हजार लोग ठीक भी हो गए हैं। पिछले 24 घंटे में Coronavirus के बाईस हजार दो सौ बावन नए मामले सामने आए और छह सौ सड़सठ मौतें हुईं, जबकि पंद्रह हजार पाँच सौ पंद्रह लोगों को ठीक भी किया जा चुका है। आईसीएमआर के मुताबिक भारत में अब तक कुल एक करोड़ दो लाख ग्यारह हजार बयानवे लोगों की जांच की गई है, जिसमें सोमवार को दो लाख इकतालीस हजार चार सौ तीस सैंपल टेस्ट किए गए हैं। अब नजर डालते हैं देश में प्रभावित राज्यों पर। महाराष्ट्र में दो लाख ग्यारह हजार नौ सौ सतासी नए मामले आए सामने, नौ हजार छब्बीस की हुई मौत। अब तक एक लाख पंद्रह हजार दो सौ बासठ लोगों को किया गया ठीक। तमिलनाडु में कोरोना से एक लाख चौदह हजार नौ सौ अठहत्तर लोग हुए संक्रमित, एक हजार पाँच सौ इकहत्तर लोगों की मौत, छियासठ हजार पाँच सौ इकहत्तर हुए ठीक। दिल्ली में Coronavirus का संक्रमण एक लाख आठ हजार तेईस लोगों में फैला, तीन हजार एक सौ पंद्रह लोगों ने गंवाई जान, बहत्तर हजार अट्ठासी लोगों ने दी कोरोना को मात। गुजरात में संक्रमित लोगों की संख्या छत्तीस हजार सात सौ बहत्तर, महामारी से जान गंवाने वालों की संख्या हुई एक हजार नौ सौ साठ। अब तक छब्बीस हजार तीन सौ पंद्रह लोगों को किया गया ठीक। उत्तर प्रदेश में कोरोना से अट्ठाईस हजार छह सौ छत्तीस हुए संक्रमित, आठ सौ नौ की हुई मौत, बहत्तर हजार अट्ठासी हुए ठीक। आंकड़ों के मुताबिक देश में इस वक्त दो लाख उनसठ हजार कोरोना के एक्टिव केस हैं। सबसे ज्यादा एक्टिव केस महाराष्ट्र में है। कोरोना संक्रमितों की संख्या के हिसाब से भारत दुनिया का तीसरा सबसे प्रभावित देश है। अमेरिका और ब्राजील के बाद एक दिन में सबसे ज्यादा मामले भारत में ही दर्ज किए जा रहे हैं। भारत से ज्यादा मामले अमेरिका में तीस लाख उनतालीस हजार नौ सौ तेरह, ब्राजील में सोलह लाख छब्बीस हजार इकहत्तर संक्रमित मरीज हैं। वहीं अब रूस में छह लाख सत्तासी हजार आठ सौ बासठ मरीज भारत से कम संक्रमण हैं। पूरी दुनिया में कोरोना का संक्रमण के आंकड़ों पर नजर डालें तो दुनिया भर में कोरोना के एक करोड़ सत्रह लाख चौवालीस हजार तीन सौ सैंतालीस मामलों की हुई पुष्टि। कोरोना से जान गंवाने वालों की संख्या हुई पाँच लाख चालीस हजार सात सौ चौसठ। महामारी को अब तक सड़सठ लाख चालीस हजार पंचानवे लोगों ने दी मात। दुनिया में एक्टिव केस की संख्या हुई चौवालीस लाख तिरसठ हजार पाँच सौ अड़तीस।
24 घंटे में एक लाख इकहत्तर हजार पाँच सौ आठ नए मामले आए सामने, तीन हजार पाँच सौ तिरासी की हुई मौत। जहां एक ओर दुनिया भर में कोरोना के मामलों में लगातार बढ़ोतरी दर्ज हो रही है, तो वहीं बीजिंग में बीते एक महीने में पहली बार कोई नया मामला सामने नहीं आया है। जून के पहले हफ्ते में यहां के शिनफेडी होलसेल मार्केट में नए मामले मिले थे। वहीं ऑस्ट्रेलिया आज से अपने दो राज्यों विक्टोरिया और न्यू साउथ वेल्स के बीच बॉर्डर सील करेगा। दो हफ्तों में यहां देश के पंचानवे प्रतिशत संक्रमण के मामले सामने आए हैं। विक्टोरिया के प्रीमियर डैनियल एंड्रयूज ने कहा कि प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन और एनएसडब्ल्यू के प्रीमियर ग्लेडिस ने साथ मिलकर ये फैसला लिया है। दोनों राज्यों के बीच सिर्फ परमिट के आधार पर ही लोग आ जा सकेंगे। DBLIVE की रिपोर्ट।